नमस्कार, मैं हूँ रविरंजन, आप देख रहे हैं Vimarsh News. बड़ी खबर है कि उत्तर प्रदेश में कांग्रेस के स्टार प्रचारक, कांग्रेस के कद्दावर नेता और झारखंड में कांग्रेस प्रभारी RPN सिंह ने कांग्रेस छोड़ दी है और अब बीजेपी ज्वाइन कर लिया है। बीजेपी ज्वाइन करते समय RPN सिंह ने कहा कि 32 सालों तक जिस पार्टी में रहा वो पार्टी अब वैसी नहीं रही। देखिए एक रिपोर्ट। वरिष्ठ कांग्रेसी नेता RPN सिंह ने मंगलवार को पार्टी से इस्तीफा दे दिया। यूपी के कद्दावर नेता RPN सिंह मंगलवार को ही भाजपा में शामिल हो गए। उन्हें केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान, केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया और प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह ने भाजपा की सदस्यता दिलाई। उन्होंने आज सुबह कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी को पत्र लिखकर पार्टी से इस्तीफा दे दिया। ऐसा कहा जा रहा है समाजवादी पार्टी के स्वामी प्रसाद मौर्य के खिलाफ कुशीनगर की पडरौना विधानसभा सीट से RPN सिंह चुनाव लड़ सकते हैं। इस मौके पर RPN सिंह ने कहा कि 32 साल जिस पार्टी में रहा वो पार्टी अब वो पार्टी नहीं रह गई है। उन्होंने कहा कि पिछले सात साल में प्रधानमंत्री के नेतृत्व में जो उत्तर प्रदेश का विकास हुआ है वो पूरे देश ने देखा है। पूर्वांचल में जिन योजनाओं का सपना देखा जाता था वो आज लोगों ने हकीकत में बदलते हुए देखा है। कानून व्यवस्था को जिस तरह से पिछले पाँच सालों में ठीक करने का काम हुआ उसे पूरे देश ने देखा है। तो चलिए, RPN सिंह कांग्रेस के एक बड़े कद्दावर नेता हैं जिन्होंने बीजेपी ज्वाइन कर लिया। खबर यह है कि वो कुशीनगर के पडरौना से स्वामी प्रसाद मौर्य के खिलाफ चुनाव लड़ सकते हैं। लेकिन इससे भी बड़ी बात यह है कि RPN सिंह झारखंड के कांग्रेस प्रभारी हैं और प्रभारी थे और कहा यह जा रहा था कि झारखंड में सरकार की मुश्किल बढ़ाने ही वाले थे और ये खबर थी कि कांग्रेस से बड़ी संख्या में लोग बीजेपी में शामिल हो सकते हैं, RPN सिंह उसका नेतृत्व कर सकते थे। लेकिन इस बीच ये खबर आ गई कि उत्तर प्रदेश में RPN सिंह अब चुनाव लड़ने जा रहे हैं बीजेपी के टिकट पर। तो हमारी नज़र रहेगी हर अपडेट पर, आप देखते रहिए Vimarsh News. नमस्कार।